नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों एक अच्छा प्रश्न मिला मुझे mixture and alligation का, मैंने खुद नहीं बनाया, किसी ने मुझे भेजा था और मैंने इसको करा तो मुझे लगा उस समय कि ये लॉन्ग मेथड होगी या क्वेश्चन की लैंग्वेज में आपको प्रॉब्लम आ सकती है, इस वजह से मैंने सोचा कि आपको इसका सलूशन दिया जाए और इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे टैकल करना है उसका तरीका बताया जाए। देखो इसको अगर बेसिक से करोगे तो भी उतना ही देर लगेगा जितना ट्रिक से करने में। तो मैं बता रहा हूँ आपको कि बेसिक से सबसे ईजी, मतलब सबसे ईजीएस्ट अप्रोच इसकी बेसिक ही होगी और उसको कैसे सोच सकते हैं। तो पहले प्रश्न को पढ़ते हैं, उसके बाद हम इसको करने का तरीका ढूंढते हैं। जैसे कहा क्या गया है कि दो तरल ए और बी का मिश्रण है, उसमें दस लीटर मतलब कुछ Mixture है, उसमें दस लीटर वाटर ऐड किया जाता है, तो ए का प्रतिशत तीस प्रतिशत कम हो जाता है। यानी ए जैसे पहले अगर सौ प्रतिशत था Mixture का, तो अब कितना हो गया, सत्तर प्रतिशत हो जाता है। ठीक है, मतलब कि जितना प्रतिशत था उसमें तीस प्रतिशत कम हो जाता है, यानी नब्बे प्रतिशत था तो तीस प्रतिशत कम, नब्बे का तीस प्रतिशत कम हुआ है, समझ रहे हो। यानी जितना ए था उसका तीस प्रतिशत हिस्सा कम हो गया, यानी कि जितना ए था उसका सत्तर प्रतिशत हिस्सा बचता है Mixture में। कहा गया कि इस विलयन में दो लीटर ए को मिलाया जाता है, और हाँ एक चीज़ और दिया गया कि बी विलयन का दस प्रतिशत है, यानी बी टोटल सोल्यूशन का टेन परसेंट है। अब पहले की बात नहीं करी जा रही, अब की बात करी जा रही है कि अब जो है, जो बी है वो टोटल सोल्यूशन का कितना परसेंट है, दस प्रतिशत है। तो कहा गया इस विलयन में दो लीटर ए मिलाया जाता है, तो विलयन में क्रमशः पानी ए और बी का अनुपात क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, ए और बी में दस लीटर पानी, मतलब ए और बी का Mixture है, दस लीटर पानी ऐड किया गया, तो ए का प्रतिशत पहले जितना था उससे तीस प्रतिशत कम बचा, मतलब जितना प्रतिशत था प्रतिशत में कम हुआ है, क्योंकि मात्रा तो चेंज होगी नहीं। मात्रा मान लो पहले पाँच लीटर ए था तो अभी भी पाँच ही लीटर रहेगा, क्योंकि ए में तो कोई चेंज लाया नहीं गया। लेकिन प्रतिशत जैसे पहले मान लो सौ लीटर कुल Mixture था और सौ लीटर में पाँच लीटर पहले था तो प्रतिशत कुछ और रहा होगा, अब सौ में दस और जुड़ गया, यानी Mixture एक सौ दस लीटर हो गया, तो अगर अभी भी पाँच लीटर ए है तो प्रतिशत चेंज होगा। ठीक है, तो उस कारण से ए का प्रतिशत चेंज होता है और तीस प्रतिशत कम हो जाता है प्रारंभिक जितना था उससे। और बी विलयन का दस प्रतिशत है, दो लीटर ए को मिलाया जाता है। अब अनुपात पूछा गया पानी ए और बी का। देखिए कैसे करेंगे, स्टार्ट कर देखिए अब इसको करेंगे कैसे। कहा गया कि दो तरल, अभी हम प्रश्न को समझ चुके हैं। देखो हम क्या करते हैं, वाटर लिखते हैं, ए लिखते हैं और बी लिखते हैं, इन्हीं तीनों पे हमें खेलना है। ठीक है, अच्छा हम मान लेते हैं कि वाटर, मतलब जो वाटर ऐड किया गया उसके बाद हमारे Mixture की कुल मात्रा दस एक्स हो गई। दस एक्स क्यों माना, क्योंकि हमें दिया गया बी विलयन का दस प्रतिशत है और दस एक्स का दस प्रतिशत निकालना आसान है, इस वजह से हमने मान लिया कि अब जो है, जो Mixture दस एक्स हो जाता है तो बी कितना हो जाएगा, इसका दस प्रतिशत यानी बी हो गया एक्स।
वाटर आपका कितना हो जाएगा, वाटर दस लीटर ऐड किया गया है तो दस लीटर, और आपको पता है कि दस लीटर और एक्स और ए मिलके टोटल Mixture दस एक्स बनाते हैं, यानी ए हमारा ए की मात्रा हो जाएगी nine x minus ten litre. समझ आ गया? अब तीनों जोड़िए, Mixture दस एक्स मिल जाएगा। और चूंकि ये दस एक्स कब आया है, दस एक्स Mixture हमारा कब हुआ है, जब हमने दस लीटर पानी ऐड किया। अगर पानी नहीं ऐड करते तो कितना था Mixture, आप कहेंगे जी दस एक्स माइनस दस था, दस एक्स माइनस दस था, ठीक है, दस एक्स माइनस दस था। अच्छा, बी में कोई चेंज आया है? जब बी ना जोड़ा गया ना घटाया गया तो बी जितना अभी है उतना ही Mixture में पहले भी रहा होगा, क्योंकि प्रतिशत नहीं है ये, ये है आपकी कुल मात्रा। यानी कि पहले अगर हम बात करें तो ये बी कितना रहा होगा, अगर एक्स लीटर अभी है तो एक्स लीटर पहले भी रहा होगा। और पहले वाटर था नहीं था, पहले Mixture में वाटर नहीं था, तो आपका केवल ए और बी मिलके दस एक्स माइनस दस थे, यानी कि पहले ए कितना रहा होगा, नौ एक्स माइनस टेन रहा होगा। मतलब ए और बी पहले भी तो नौ एक्स माइनस टेन और एक्स रहे होंगे, क्योंकि ए और बी में तो कोई चेंज लाया नहीं गया। और आपको दिया गया है कि जो चीज़ दस एक्स माइनस दस की कुछ प्रतिशत थी, मान माने कि अगर दस एक्स माइनस दस की अगर ये ए परसेंट होती तो अब ये दस एक्स माइनस मतलब दस एक्स माइनस दस की जो चीज़ ए परसेंट है वो दस एक्स की ए से तीस परसेंट कम, यानी ए सात ए बटे दस परसेंट है। समझ रहे हो? यानी कि जो चीज़ दस एक्स माइनस दस की हंड्रेड परसेंट होती वो चीज़ अब दस एक्स की कितनी परसेंट है, सत्तर परसेंट है। यानी कि हम कह सकते हैं कि दस एक्स माइनस टेन अगर Mixture था तो इसका कोई चीज़ मान लो कुछ परसेंट होता, यानी कि कोई चीज़ दस एक्स माइनस दस का एक ही पहले ए का प्रतिशत निकालो, दस एक्स माइनस दस में ए कितना था, आप कहेंगे नाइन एक्स माइनस टेन, तो कितना प्रतिशत हो जाएगा हमें नहीं पता, गुणे सौ लगा दो, इतना प्रतिशत पहले था। अब वही चीज़ कितना प्रतिशत बचा है मेरे भाई, वही चीज़ आपका सत्तर प्रतिशत बचा है। यानी जो चीज़ पहले इस Mixture का जितना भी प्रतिशत था वो इसका कितना परसेंट बचा है, देखो फिर से समझो, जो चीज़ पहले नौ एक्स माइनस टेन अगर हम बात करें दस एक्स माइनस टेन का कितना परसेंट है, जितना भी परसेंट था उससे तीस परसेंट कम बचा है। तीस परसेंट कम बोले तो यानी कि इसका सात बटे दस बचा है। अब Mixture में ए की मात्रा, क्योंकि ए की मात्रा ही चेंज होती है, यानी Mixture में ए की जो भी मात्रा थी उसका आप तीस परसेंट कम हो गई है, तो ए की मात्रा अभी भी कितनी है, नाइन एक्स माइनस टेन। यानी हम जो कहना चाह रहे थे वो समझिएगा कि Mixture में, यानी Mixture दस एक्स माइनस दस का जो भी चीज़ कुछ परसेंट है उससे तीस परसेंट कम है वो दस एक्स का, यानी Mixture की मात्रा अगर बढ़ जा रही है तो परसेंटेज चेंज हो जा रहा है। यानी दस एक्स माइनस दस का जो चीज़ सौ परसेंट होता वो दस एक्स का सत्तर परसेंट बचता है। बस नौ एक्स माइनस टेन, नौ एक्स माइनस टेन कट गया, यानी कि आपका हो गया, सॉल्व कर लीजिए, दस से दस कट गया, यानी सात एक्स बराबर आपका आ गया दस एक्स माइनस दस, यानी तीन एक्स बराबर दस, तो एक्स बराबर हो गया दस बटे तीन।
अब एक्स बराबर दस बटे तीन आ गया तो आप ख़त्म हो गया प्रॉब्लम। यानी कि वाटर अब कितना परसेंट है, वाटर आपको पता है दस लीटर है, आपने लिख दिया वाटर, यहाँ पे लिखा ए, यहाँ पे लिखा बी, अब सबकी मात्रा लिख दीजिए। तो वाटर है दस लीटर लिख दिया, ए कितना है नाइन एक्स माइनस टेन यानी नब्बे बटे तीन माइनस तीन, नब्बे बटे तीन माइनस तीन यानी कि आपका तीस माइनस दस यानी बीस लीटर बचा ए। और ये बी कितना है दस एक्स बटे तीन, वो दस बटे तीन, एक्स एक्स है यानी दस बटे तीन लीटर है। अब तीन से गुणा कर दीजिए यानी ये तीस, ये बीस, अच्छा अभी नहीं, अभी कहा गया कि इस विलयन में दो लीटर ए मिलाया जाता है, यानी कि इतनी तो मात्रा थी वाटर दस लीटर था Mixture में, ए बीस लीटर था और बी की मात्रा दस बटे तीन थी, लेकिन कहा गया दो लीटर ए को मिला दिया गया, यानी ए अब हो गया बाईस। अब तीन से गुणा कर दो तो अनुपात निकाल लो, तीन से गुणा करोगे तो ये हो जाएगा तीस छाछठ और दस, या हम कह सकते हैं पंद्रह तैंतीस और पाँच। फिर से समझिएगा, अब मैं प्रॉब्लम फिर से एक बार समराइज कर दे रहा हूँ, समझने की कोशिश करिएगा। देखो हमने Mixture मान लिया दस एक्स, ठीक है। अब पान दस एक्स पानी ऐड कर, दस लीटर पानी ऐड करने के बाद Mixture की मात्रा अगर दस एक्स होती है, यानी पहले दस एक्स माइनस दस थी। अच्छा, अगर दस एक्स में दस लीटर वाटर है और आपको पता है बी जो है एक्स मतलब बी जो है वो Mixture का दस परसेंट है, यानी बी एक्स है, तीनों मिलके दस लीटर, दस एक्स लीटर, तो दस ये है एक्स ये है, तो ए की मात्रा कितनी हो जाएगी नौ एक्स माइनस टेन। चूँकि ए और बी की मात्रा में कोई चेंज नहीं आया है, यानी ए शुरुआत में भी नौ एक्स माइनस टेन रहा होगा और बी एक्स रहा होगा। अच्छा, Mixture पहले अब दस एक्स हो गया तो पहले दस एक्स माइनस दस रहा होगा। आपको ये भी पता है कि जो ए का प्रतिशत था वो तीस प्रतिशत कम हुआ है, यानी ए का प्रतिशत निकालिए तो ए का प्रतिशत पहले कितने था नाइन एक्स माइनस टेन बटे टेन एक्स माइनस टेन, क्योंकि Mixture था दस एक्स माइनस दस और ए की मात्रा थी नाइन एक्स माइनस टेन, उसका तीस परसेंट कम हो गया यानी इसका सत्तर परसेंट बचा। अब Mixture में ए की मात्रा, यानी Mixture अब है दस एक्स और ए की मात्रा है नाइन एक्स माइनस टेन। यहाँ से हमने सॉल्व किया, एक्स की वैल्यू आ गई दस बटे तीन, एक्स की वैल्यू आ गई तो आपको यहाँ पे आ जाना है तुरंत। आपको वाटर पता है दस लीटर है, आपको पता है ए की वैल्यू बाई बीस लीटर है और बी की वैल्यू दस बटे तीन लीटर है। आपको कहा गया ए दो लीटर और ऐड कर दो तो बीस लीटर ए था, ए दो लीटर और ऐड कर दोगे तो बाईस लीटर बचेगा। अब आपको अनुपात निकाल लेना है बस। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय।